Hello friends, Prem the kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो मैं आज लेकर आई हूँ शिमला मिर्च से बनने वाली बहुत ही हेल्दी और बहुत ही यूनिक सब्जी। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो हम यहाँ पर शिमला मिर्च बनाने के लिए तीन प्याज लेंगे, दो टमाटर लेंगे और दो मीडियम साइज़ के आलू लेंगे। और मैंने यहाँ पर तीन शिमला मिर्च लिए हैं और हमने इनको सभी को अच्छे से धो लिया है। और धोने के बाद हम इसको अच्छे से कट कर लेंगे। तो मैंने इनको अच्छे से फाइन से चॉप कर लिया है। अब उसके बाद हम यहाँ पर आलू और शिमला मिर्च को भी कट कर लेंगे। अब यहाँ पर हम एक कढ़ाई लेंगे और कढ़ाई में हम तेल लेंगे। तो मैंने यहाँ पर सरसों का तेल लिया है और अच्छे से गर्म हो चुका है। तो हम एक चम्मच जीरा डाल देंगे, एक चम्मच राई डाल देंगे और जो हमने प्याज कट किए थे हम उन प्याज को भी तेल में डाल देंगे। तो इनको डालने के बाद हम इसे अच्छे से प्याज को भून लेंगे। तो देखिए हमें प्याज को चलाते हुए अच्छे से भून लेना है। तो इनका देखिए हल्का सा कलर चेंज हो चुका है। तो हम यहाँ पर डाल देंगे लहसुन अदरक का पेस्ट। और लहसुन अदरक का पेस्ट डालने के बाद भी हमें इसे अच्छे से चलाना है, यानी लहसुन का और अदरक का पेस्ट भी हमें अच्छे से भून लेना है। उसके बाद हम यहाँ डाल देंगे टमाटर और हरी मिर्च। इन इनको भी डालने के बाद हम इसे अच्छे से एक मिनट तक भून लेंगे, यानी हमारे टमाटर अच्छे से गल जाने चाहिए। तो अब यहाँ पर हम तैयारी कर लेते हैं मसाले की। तो हम यहाँ एक कटोरी लेंगे, उसमें एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच हल्दी और एक चम्मच लाल मिर्च और एक चम्मच ही लेंगे नमक। और इन सभी चीज़ों को डालने के बाद हम थोड़ा सा पानी डालकर इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पर पानी डालकर अच्छे से इन्हें मिला लिया है। तो देखिए हमारे टमाटर भी अच्छे से गल चुके हैं। तो देख हम इसमें जो हमने मसाले बनाए हैं उनको हम डाल देंगे। थोड़ा पानी डालकर मसाले बनाएंगे तो जो हमारा मसाला है वो जलेगा भी नहीं और बहुत ही अच्छे से भुनेगा। तो हम इसी तरह चलाते रहेंगे और इन मसालों को भी अच्छे से हमें भून लेना है। तो देखिए बहुत ही अच्छा कलर आ चुका है, सभी मसाले अच्छे से भुन चुके हैं। तो हमने जो आलू कट किए थे हम उनको डालेंगे। हमें शिमला मिर्च को एक साथ नहीं डालना है, हम सबसे पहले आलू को अच्छे से तल लेंगे, यानी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो हम आलू को इसी तरह मिक्स करने के बाद में हम इसे ढककर दो मिनट पका लेंगे। तो मैंने इसको ढककर देखिए अच्छे से इसको पका लिया है। उसके बाद हम डालेंगे इसमें शिमला मिर्च। तो शिमला मिर्च हमें बाद में डालनी है क्योंकि शिमला मिर्च बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाती है, बहुत ही सॉफ्ट हो जाती है। तो हमें थोड़ी क्रंचीपन रखना है तो हम शिमला मिर्च को बाद में डालेंगे और पहले आलू को हम अच्छे से पका लेंगे। तो हम दोनों चीज़ों को अच्छे से डालने के बाद में हम इसे ढककर और दो मिनट पका लेंगे। तो देखिए मैं आपको दिखा देती हूँ हमारी सब्ज़ी अच्छे से बनकर तैयार हो गई है। हम एक आलू को फोड़ कर देखेंगे तो अच्छे से मैश हो रहा है आलू। तो हमारी सब्ज़ी अच्छे से बनकर तैयार हो गई है। तो हम इसमें डाल देंगे धनिया के पत्ते।
तो देखिए हमारी सब्ज़ी बहुत ही अच्छी और बहुत ही यूनिक तैयार हुई है। तो मैं आपको याद दिला दूँ, यदि आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही हो प्लीज़ लाइक कीजिएगा। यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा और एक प्यारा सा कमेंट्स छोड़ दीजिएगा। तो देखिए मैं आपको दिखा देती हूँ, सब्ज़ी बहुत ही अच्छी बनकर तैयार हुई है और देखने में ही बहुत अच्छी लगती है। चावल के साथ या फिर पराठे के साथ यह खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। आप एक बार घर पर ज़रूर बनाकर ट्राई कीजिएगा, हमारे बच्चों को, बड़ों को, सबको बहुत पसंद आएगी।